ये देखिए गाइस, आज हम बहुत अच्छी अच्छी सी यूनिक यूनिक सी ट्रिक एंड tricks लेकर के आए हैं, जो कि आज आज से पहले आपने नहीं देखी होंगी, जो कि हेल्थ के लिए बहुत अच्छी हैं। तो चलिए देख लेते हैं। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Chhaya Mishra blog two M पर। तो देखिए पहली ट्रिक आज आज की हम दिखा देते हैं इस तरह से। ये देखिए कितनी अच्छी अच्छी सी ट्रिक एंड tricks हैं जो कि आपके बहुत काम आने वाली हैं। ये देख सकते हैं। तो क्या करना है, पहली ट्रिक हमारी देख लेते हैं। ये ले लेंगे चाय की पत्ती, मतलब जो चाय बनाते हैं उसी का जो चाय पत्ती बचती है वही चाय पत्ती का पानी ले लेंगे इस तरह से और अच्छे से बॉयल करेंगे। देखिए बॉयल कर लेंगे, इसमें थोड़ी सी चाय पत्ती की मात्रा और बढ़ा देंगे। ये देखिए, तो ये आप देख सकते हैं ये वेस्ट चाय पत्ती क्या कमाल करती है अभी, इससे हम क्या क्या करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए चाय पत्ती को बॉयल कर लिया है पानी में अच्छे से और थोड़ा सा चाय पत्ती डाल दी थी। अब ये देखिए इस तरह से हम इसमें कोई भी पेस्ट, टूथपेस्ट कोई भी हो वो डाल देंगे, ऐड कर देंगे और इसे हम घोल लेंगे। ये देख सकते हैं इस तरह से घोल लेंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा चाय पत्ती इसी में हम टूथपेस्ट डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। अब हम क्या करेंगे इसमें, ये देखिए मिक्स करने के बाद में ये देखिए इस तरह से जो कांच के बाउल्स हैं वो हम इसमें डाल देंगे। जो गंदे बर्तन हैं कांच के मिरर, मतलब कोई भी कांच का बर्तन हो इस तरह से आप डाल दीजिए। अगर आप डालना नहीं चाहते तो एक छान का इसको स्प्रे बोतल में भी भर कर शीशा वगैरह भी साफ़ कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम रब कर देंगे और देखिए कितना अच्छे से साइन और कितनी अच्छे से ग्लॉसीपन आता है, चमक आती है। ये देखिए इस तरह से रब करते हुए हम कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से अच्छे से हम रब कर देंगे। तो ये देखिए, ये देखिए इस तरह से अच्छे से इसे मल देंगे, ठीक है। ये देखिए इसी तरह से करेंगे जिससे कि बहुत अच्छे से चमक और बहुत अच्छे से साइन आ जाएगी। ये देखिए धुल दिया है तो देख सकते हैं कितना अच्छे से चमक आ गई है, कितना अच्छे से साइन आ गई है। जबकि इसमें हमने काफ़ी टाइम पहले मिर्च का अचार बताया था अपने दूसरे चैनल पर, तो वही अचार इसमें रख दिया था क्योंकि वो कांच के बर्तन में ही रखा जाता है। तो इसमें हल्दी के दाग और चम लग गए थे और काफ़ी टाइम से महक आ रही थी, सारी महक और दाग सब हट गए, काफ़ी फ़ायदा हुआ। और ये देखिए कांच की ग्लास कितनी गंदी दाग धब्बे वाली दिख रही है, ये देख सकते हैं। तो इसको भी जिधर ज़्यादा गंदा होगा उधर हम इस तरह से रख देंगे। पानी गर्म रहना चाहिए, हल्का सा गुनगुना रहना चाहिए, इस तरह से रख देंगे। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से रखने के बाद थोड़ा सा टूथपेस्ट ले लेंगे क्योंकि ग्लास हमारी ज़्यादा गंदी थी। इस तरह से मलते हुए ये देखिए इस तरह से रब कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम मल देंगे अच्छे से तो ये हमारे कांच के ग्लासेस भी साफ़ हो जाएँगे, बहुत अमेजिंग से हो जाएँगे। तो ये देखिए तो पुराने से पुराने कांच के बर्तन हैं, आप इस तरह से साफ़ करिए, आपके बर्तन बहुत एकदम साइन वाले हो जाएँगे। तो शायद आपको ये ट्रिक एंड tricks अच्छी लगी हो रही, लग रही होंगी। तो प्लीज़ अगर हमारी ये ट्रिक एंड tricks एक परसेंट भी आपको अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ कमेंट कर दिया करिए। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं और ना ही लाइक करते हैं तो थोड़ा सा बुरा लगता है। तो प्लीज़ देखने के बाद लाइक ज़रूर करा करिए। नहीं अगर पसंद आती है तो आप डिसलाइक कर दीजिए, हमें कोई दिक्कत नहीं है। इससे क्या होगा ना, हमें पता तो चलेगा कि हमारी वीडियो आपको पसंद आ रही है या नहीं आ रही हैं। अगर नहीं आ रही हैं तो क्यों नहीं आ रही हैं, ये कोशिश करिएगा, रीज़न दे दीजिएगा। इस तरह से अच्छे से हम कर देंगे और अब हम इसे वॉश कर लेंगे। देखिए अभी पीलापन दिख रहा होगा चाय पत्ती की वजह से, तो अब इसे वॉश करके लेके आते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। तो ये देखिए वॉश कर लिया तो देखिए चमक कितनी अच्छे से ग्लासों में चमक आ गई है, कितना साइन दिख रहा है, हर चीज़ दिखने लगी। देखिए पहले नहीं दिख रही थी इतनी साइन वाली, इतनी चमक वाली, लेकिन अब दिखने लगी हैं। तो देखिए इसी पानी को फिर से अगर ठंडा हो जाए पानी आपका तो गुनगुना कर लीजिएगा। फिर से अब हम क्या करेंगे, इसमें गैस के बर्नल, ठीक है, गैस के बर्नल या कोई भी ख़ास तौर से कांच के बर्तन हैं, ये ज़्यादा अच्छे से साफ़ होते हैं। फिर आप गैस के बर्नल भी साफ़ कर सकती हैं, कोई भी सफाई करना है आप फटाफट कर सकती हैं, बहुत अच्छे से साफ़ हो जाएगा। तो आई होप ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट देख लेते हैं डाई का। देखिए अभी हम आपको अपने हाथ में डाई लगा कर दिखा रहे हैं। इस तरह से कभी-कभी होता है ना, हम अपने बालों में हेयर में डाई वगैरह लगाते हैं और कान के पीछे या गले में लग जाती है डाई हमारी, वो अच्छी नहीं लगती है, तो वो बाहर जाओ तो एम्बेरस लग फील होता है। तो उसको कैसे हटाएंगे, तो देखिए इसी चाय पत्ती के पानी से पहले आप हाथ को वॉश कर लीजिए, क्योंकि इसमें भी मंजन है, अच्छे से साफ़ हो जाएगा। ये देखिए उसके बाद में अच्छे से हाथ धुल लीजिए। उसके बाद चलिए देखिए हम क्या करते हैं। अभी देखिए पूरी तरह से नहीं छूटा हुआ है चाय की पत्ती से, ठीक है। आप देखिए साफ पानी ले लेंगे और ये थोड़ा सा पेस्ट ले लेंगे मंजन। इससे क्या करेंगे, हम अपने हाथों पर लगाएंगे इस तरह से और रब कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। और अब हम क्या करेंगे, पूरे हाथों पर अच्छे से मल लेंगे, जहाँ मतलब हाथों पर नहीं, जहाँ पर आपकी डाई लगी हो कोई दिक्कत नहीं है, हाथों पर हम, हम हाथ पर दिखा रहे हैं, बता रहे हैं आपको। तो अभी देखिएगा कि चाय पत्ती से कितना अच्छे से साफ हो जाता है। ये देखिए हमारे हाथ बिल्कुल साफ हो गए हैं, वॉश हो गए हैं, वॉश कर लिए हैं। तो देखिए एकदम साफ, एकदम साफ हो गए हैं। तो देखिए रेड रेड से दिखने लगे हैं हाथ, कितने प्यारे हाथ लग रहे हैं, साफ हो गए हैं। तो I hope आपको ये छोटी सी ट्रिक अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिएगा इसके लिए भी। नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं कि नेक्स्ट ट्रिक क्या है हमारी। तो ये देखिए, देखिए एक कमेंट प्लीज़ कर दिया करिए। नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं अपनी। इस तरह से तवे को लेकर के तो तवे पर क्या करना है, जैसे हम लंबे समय तक बाहर कहीं जाते हैं, ठीक है, लंबे समय के लिए बाहर घर से कहीं गए हैं और तवा धुल कर रख देते हैं तो तवा में जंग आ जाती है, जो कि अच्छी नहीं होती है, क्योंकि इस पर हम रोटियां वगैरह बनाते हैं तो वो अच्छा नहीं होता है ना इसको। तो वॉश करने के बाद तवे को पोंछ लीजिए और इस तरह से आप प्याज ले लीजिए, प्याज पर चाकू से इस तरह से इस तरह से चाकू से घो दिए और गोदने के बाद इसमें जूस आ जाता है अच्छे से। तो ये जूस को आप पूरे तवे पर लगा दीजिए और ये सिर्फ तवे पर ही नहीं, कोई भी आयरन की का सामान हो उस पर आप लगा सकते हैं आसानी से। इस तरह से लगा दीजिए और उसके बाद में क्या है, जंग बिल्कुल नहीं आएगी आपके उस जगह पर, जैसे तवे पर है बिल्कुल जंग नहीं लगेगी। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें स्मेल आती रहेगी प्याज की, तो मक्खी मच्छर छिपकलियाँ सब आपके तवे से दूर रहेंगी। तो ये काफ़ी अच्छी ट्रिक है, काफ़ी हेल्पफुल है और हाइजीनिक भी है, क्योंकि कि जहाँ पर मक्खी मच्छर बैठ जाते हैं या छिपकली बैठ जाती है वो बर्तन यूज़ करने वाला नहीं होता है बिना मांजे बिना वॉश किए हुए, तो ये बहुत ज़रूरी है। तो नाइफ़ वगैरह पर भी आप यूज़ कर सकते हैं, जो लोहे वाली नाइफ़ वगैरह यूज़ करते हैं तो उनके लिए भी ये बहुत अच्छी ट्रिक है। तो I hope आपको ये ट्रिक भी अच्छी लगी होगी। तो देखिए गोल्ड जब हम आर्टिफिशियल ज्वेलरी पहनते हैं तो कान में थोड़ा सा खुजली इरिटेशन होती है, तो आप इस तरह से उसमें भी पाँच मिनट के लिए प्याज लगा कर रख दीजिए, फिर उसके बाद में आप पहन लीजिए अपने कानों में, तो आपको आपके कानों में जलन नहीं होगी, इरिटेशन नहीं होगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। I hope आपको ये छोटी सी ट्रिक भी अच्छी लगी होगी हमारी। तो चलिए नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं कि नेक्स्ट ट्रिक क्या है हमारी। तो ये देख सकते हैं इस प्याज से, और इस प्याज को फेंकना नहीं है, आप इस प्याज को ऐसे ही रख दीजिए किचन में, तो आपके मक्खी मच्छर नहीं आएंगे। तो ये मत सोचिए कि आपने तवा तवे पर लगा दिया तो ये ख़राब हो गया, ख़राब नहीं हुआ, इसे फेंके नहीं, आप किचन में ही रख दीजिए। तो I hope ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट देख लेते हैं, जैसे कभी हम दाल बनाते हैं तो क्या होता है, दाल में पानी बहुत ज़्यादा हो जाता है, गलती से ही सही। तो इस तरह से आप दाल दूसरे बर्तन में कर लीजिए। करने के बाद देखिए थोड़ा सा इसी तरह से शांत रहने दीजिए दाल को, तो इसके नीचे दाल बैठ जाएगी और पानी पानी ऊपर हो जाएगा, जिसको इस तरह से हम लैडल से चिमचे से निकाल लेंगे इस तरह से। ये देखिए, तो आपको सारी दाल निकाल कर दिखाते हैं पानी को इस तरह से देखिए। तो अब नीचे क्या है कि आपकी सारी दाल बच जाएगी और पानी एक्स्ट्रा है वो निकल आएगी, तो आप इस दाल को खाने में यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए, और जो पानी इसका निकाल कर रखा है तो उसको भी फेंकने की ज़रूरत नहीं है, इसमें काफ़ी न्यूट्रिशियस होते हैं। तो इससे हम आटा डो लगा सकते हैं, सब्जी की ग्रेवी में यूज़ कर सकते हैं, तो बहुत अच्छी ट्रिक है। और आटा आपका थोड़ा सा येलो हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन दाल की न्यूट्रिशियस बरकरार रहेगी, आपको मिल जाएगी सारी। तो I hope ये छोटी छोटी ट्रिक एंड tricks आप लोगों को पसंद आई होंगी। तो अगर पसंद आई तो please like, subscribe and share करिएगा, कमेंट करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट डे।